Hello everyone and welcome to my YouTube channel SEEKHSHA। तो दोस्तों, इंतज़ार था जिन बच्चों ने Haryana Civil Services का एग्ज़ाम देना, उनको काफ़ी टाइम से इंतज़ार था Haryana Civil Services के एडमिट कार्ड्स का, जो पेपर ट्वेंटी फोर्थ जुलाई को होना है। और जब तक एडमिट कार्ड नहीं आ जाते तो कहीं ना कहीं हमारे मन के अंदर ये एक क्वेश्चन रहता है कि कहीं यार एग्ज़ाम पोस्टपोन ना आ जाए, क्योंकि पास्ट रिकॉर्ड ऐसे रहे हैं स्टेट सर्विसेज के एग्ज़ाम के। तो मैं आपको पहले तो ये बता दूँ कि एडमिट कार्ड आ चुके हैं और ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ इस पर्पज़ के लिए है ताकि अगर किसी को कोई दिक्कत आ रही हो Admit Card Download करने में तो उसमें उसको हेल्प हो जाए। तो कुछ नहीं करना बेटा, फालतू का टंटे में नहीं पड़ना है, सीधा हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट के ऊपर जाना है। आप इस तरीके से अगर आप गूगल के ऊपर लिखेंगे हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन तो ऊपर आपके वेबसाइट आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पर इस वेबसाइट को खोलें और जैसे ही आप वेबसाइट को खोलेंगे यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट लिंक्स में यहाँ पर दिख जाएगा, click here to download admit card. इसके ऊपर जब आप जाओगे तो यहाँ पर आपका ऑप्शन आ जाएगा, अगेन आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, एक नया विंडो खुलेगा। अब यहाँ पर आपसे एप्लीकेंट, अ, एप्लीकेशन नंबर या लॉगिन आईडी और पासवर्ड मांगेगा। अब ना बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाएँगे कि ये एप्लीकेशन नंबर या लॉगिन आईडी क्या है, भूल जाते हैं क्योंकि, ठीक है। तो इसका भी सिंपल सा तरीका है, आपने जब भी, अ, पिछली बार अपना अकाउंट बनाया होगा तो वो already Haryana, अ, पब्लिक सर्विस कमीशन के पूरे के पूरा जो डेटाबेस है उसके अंदर अवेलेबल है, लेकिन अपने को याद नहीं होता लॉगिन आईडी और पासवर्ड। तो कुछ टेंशन वाली बात नहीं है। अपनी ईमेल आईडी जिसको, जिसके साथ आपने रजिस्टर किया था उस समय में, उसको खोलें। फॉर एग्जांपल अगर आप जीमेल यूज़ करते हो तो अब ढूंढे कैसे सर, मिल नहीं रही है, तो क्या करो, गूगल, अ, जीमेल पे जाकर के उसके सर्च बॉक्स में आप लिखो एच पी एस सी रिक्रूटमेंट, इस तरीके से जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है, और उसको सर्च करो तो आपके पास ये आपके लिंक आ जाएँगे जब आपने पिछली बार फॉर्म भरा होगा। तो इसमें से आप देख रहे हो एक के अंदर आपके लॉगिन क्रेडेंशियल्स हैं, इसको आप खोलोगे तो यहाँ पर आपका यूज़र नेम और पासवर्ड दोनों गिवन है। तो यूज़र नेम को कॉपी कर लो और यूज़र नेम की जगह पर चिपका दो, और फिर पासवर्ड को कॉपी करके पासवर्ड की जगह पर चिपका दो, ठीक है। और फिर नीचे ये कोड डालना है, ये देख करके डाल दीजिए, and then click on login. Okay, हो सकता है कि पहली बार में ये इस तरीके से आपको एरर दिखाए, तो घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये होगा, ये मल्टीपल टाइम्स हो सकता है, एक बार से ज़्यादा भी हो सकता है, तो कुछ नहीं करना, दोबारा से अपनी लॉगिन आईडी चेक कर लो, two four one seven eight six four six है जैसे यहाँ पर, तो आपने वही डाली है, बिल्कुल वही डाली है, ठीक है। उसके बाद पासवर्ड एक बार दोबारा डाल दो अगर एक बार वो एरर दिखा रहा है तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है। बच्चे घबरा जाते हैं एकदम से कि नहीं खुला, हो ये क्या हो गया, घबराने वाली कोई बात नहीं है। देखो दूसरी बार में बड़ी आसानी से खुल गया है ना। तो हो सकता है कि पहली बार में वो एरर दिखाए, यूजर नॉट फाउंड या जो भी, तो घबराना नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आप आ जाओगे, यहाँ पर तीन कॉलम है, personal detail, payment slip, admit card. तो आपने Admit Card के ऊपर क्लिक करना है एंड जब आप Admit Card के ऊपर क्लिक करोगे तो इस तरीके से आपका Admit Card आ जाएगा और यहाँ पर ये Download Admit Card का ऑप्शन है, यहाँ से इसको आप Download कर लीजिए एंड अपना वेन्यू वगैरह आप इजीली देख सकते हैं। और इसको साथ के साथ ना सेव कर लेना, ये मत सोचना कि मैं बाद में सेव करूँ, ठीक है, इसको साथ के साथ सेव कर लेना ताकि फिर आपको दिक्कत ना आए, ठीक है, क्योंकि फिर बाद में वेबसाइट खुले ना खुले, रश हो जाए, जो भी पचास तरह की चीज़ें होती हैं, तो साथ के साथ सेव करके रख लीजिए। Okay, and do it now guys, जैसे ये वीडियो देखो वैसे ही इसको Download करके सेव करके रखो ताकि बाद में कोई टेंशन आपको ना रहे। चलिए तो ठीक है guys, this was it and will see you in the next class. Till then take care and bye.